पिछले कुछ दिनों से मैं आपके कमेंट्स देख रहा हूं और वो कमेंट्स पढ़ के मुझे समझ आया कि आप में से काफी सारे लोग मीम कॉइन्स में इंटरेस्टेड है, चाहे आपने memecoin में इन्वेस्ट किया हो या फिर आप memecoin में इन्वेस्ट करना चाहते हो। लेकिन यहां पे एक सबसे बड़ा क्वेश्चन ये बन जाता है कि क्या memecoin का जो सीजन था, मतलब अभी एक महीने पहले हमने देखा कि मीम कॉइन्स में जबरदस्त पंप देखने मिल रहा था, बट आज के दिन मीम कॉइन्स बहुत ज्यादा स्टेबल हो चुके हैं, मतलब मीम कॉइन्स के अंदर कोई खास मूवमेंट देखने नहीं मिल रहा है। देखिए, आप सबको एक चीज पता होगी कि मीम कॉइन्स कंप्लीटली स्पेक्यूलेशन पे काम करते हैं। इसका मतलब क्या है कि जब यहां पे कोई बड़ी personality, for example Elon Musk का जब ट्वीट आ जाता है तो सबसे पहले Dogecoin के प्राइस में एक जबरदस्त मूवमेंट देखने मिलता है। उसके बाद बाकी सारे जो कॉइन्स है वो फॉलो करते हैं, जैसे Shiba Inu, floki, pepe, right, इसके बारे में आपको पता होगा। लेकिन यहां पे भी देखिए, एक तो स्पेकुलेशन है, इलॉन मस्क की जब ट्वीट आती है प्राइस में मूवमेंट देखने मिलता है, बट साथ में एक और चीज समझनी जरूरी होती है कि यहां पे कुछ टेक्निकल एनालिसिस भी काम करता है। मतलब यहां पे कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होते हैं, जहां पे प्राइस जब सपोर्ट पे जाता है वहां पे प्राइस रुकता है और वहां से बाउंस बैक, मतलब ऊपर जाने की, पंप होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। तो सारे जो मीम कॉइन्स है उनका टेक्निकल एनालिसिस देखेंगे, जो news आ रही है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, उनका फंडामेंटल्स देखेंगे, कुछ कॉइन्स के यूज केसेस के बारे में भी डिस्कस करेंगे। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है, पूरा वीडियो देखिए, सारी चीजों को समझिए, जिससे यहाँ पे क्या होता है, अगर आप एक कॉइन का एनालिसिस भी समझ जाते हो ना तो आप खुद से बाकी कॉइन्स का एनालिसिस करने लग जाओगे। बाकी अगर आप कोई कॉइन के बारे में जानना चाहते हो डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, राइट। नेक्स्ट वीडियोस में हम उन कॉइन्स को भी कवर करेंगे, कोई टेंशन नहीं है। बाकी अगर हर रोज यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ, अगर आपको पसंद आती है डेफिनेटली वीडियो को एक लाइक कीजिए। अगर आप नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। डायरेक्टली चलते हैं अपने स्क्रीन पे। तो दोस्तों I hope यहाँ पे स्क्रीन पे आप सबसे पहले हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Dogecoin के बारे में। देखिए, एक चीज बता देता हूं कि memecoin की रैली जब स्टार्ट होती है, memecoin का अगर राजा है तो वो है Dogecoin, because memecoin की जब भी रैली स्टार्ट होती है सबसे पहले पंप होता है Dogecoin, राइट। तो यहां पे अगर Dogecoin का चार्ट देखिए, अगर हम वन ईयर का चार्ट अगर आप लास्ट एक महीने के अंदर देखने जाओ, Dogecoin के अंदर कितना जबरदस्त पंप देखने मिला। अब इसके साथ साथ अगर this is a one year chart, अब मैं यहाँ पे वन मंथ में ले लेता हूं, यहां से आपको और ज्यादा समझ में आएगा। देखिए प्राइस अभी कहां पहुंचा है, 0.17 के आसपास। इस प्राइस पॉइंट से प्राइस 0.17 के आसपास से प्राइस ऊपर नहीं जा रहा था। क्या हुआ, 0.17 के आसपास से प्राइस वापस नीचे आया, राइट, और उसके बाद उसने वापस छलांग लगाई। आप देख सकते हो 0.22 के आसपास यहाँ पे इसका प्राइस गया। तो अब यहाँ पे समझने वाली बात क्या है, देखिए Dogecoin का डिटेल चार्ट हम लोग यहाँ पे कंसीडर करते हैं, जिससे हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस वगैरह पता चलते हैं, राइट। तो अब यहाँ पे जैसे हमने डिस्कस किया था उसी हिसाब से कुछ मूवमेंट वापस इसी रेंज के अंदर Dogecoin का प्राइस आ चुका है। कौन सी रेंज है, तो यहाँ पे आप हम देख सकते हैं कि रेजिस्टेंस इज अराउंड डॉलर 0.19।
And support is around dollar zero point one three, right. तो Dogecoin का प्राइस यहाँ पे डॉलर जीरो पॉइंट वन थ्री के आसपास वापस देखने मिल सकता है, राइट। तो अभी यहाँ पे इस टाइम पे Dogecoin में कोई भी एंट्री नहीं बनती है। Dogecoin का प्राइस यहाँ से नीचे आए, इस लेवल पे एक सपोर्ट बनाए, वहां से वापस एक बाउंस बैक देखने मिले, तो ये जो मूव है इस मूव को हम लोग पकड़ सकते हैं, राइट। कितने परसेंटेज का मूव होगा? This will be a 38% move. बाकी यहाँ पे इलॉन मस्क की तरफ से अगर ट्विटर पे कोई अपडेट आती है तो डेफिनेटली फिर तो पंप होगा, राइट। तो उसके बारे में हम लोग टेलीग्राम पे डिस्कस करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे टेलीग्राम चैनल है crypto king Keyur, right. Link आपको डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट में मिल जाएगी। जैसे ही इलॉन मस्क की तरफ से कोई अपडेट आता है, ऐसा कोई स्पेक्यूलेशन आता है कि भाई Dogecoin के प्राइस में अब मूवमेंट देखने मिलेगा, तो सबसे पहले यहाँ पे आपके साथ शेयर कर दूंगा। अब दूसरा जो सबसे ज्यादा यहाँ पे लोग इंटरेस्ट रखते हैं, नंबर वन जो कॉइन रैंक करते हैं on the basis of interest, right, जिस कॉइन में बहुत सारे लोगों ने अपना investment किया हुआ है और जो Bull Run में डेफिनेटली एक अच्छा प्रॉफिट भी दे सकता है, वो है यहाँ पे Shiba Inu। अगर वन मंथ के, देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चार्ट आपके साथ शेयर कर रहा हूं Shiba Inu का, this is a one year chart, right. यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है, देखिए जिस पॉइंट पे Shiba Inu ने अभी एक महीने पहले सपोर्ट लिया था, उसी पॉइंट पे कौन सा पॉइंट था, zero point चार जीरो टू फाइव, राइट। उसी पॉइंट पे वापस यहाँ पे टू सेवन के आसपास Shiba Inu का प्राइस चल रहा है। तो जिससे हमें क्या समझ में आता है, अब एक दो सेंट्स यहाँ पे नीचे जाए, उसका Shiba Inu का भी चार्ट यहाँ पे कंसीडर करते हैं, जिसको आप, जिससे आपको यहाँ पे समझ में आएगा। देखिए इसी पॉइंट पे Shiba Inu के प्राइस ने सपोर्ट लिया था और वापस भी Shiba Inu का प्राइस हमें इसी पॉइंट पे देखने मिल रहा है, राइट। लेकिन यहाँ पे as per the Fibonacci levels Shiba Inu के लिए कौन सा इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन जाता है, जीरो के बाद चार जीरो टू वन नाइन टू। यहाँ पे आप अगर एंट्री लेना चाहो यहाँ पे अपनी एक एंट्री बना सकते हो। बाकी दूसरी एंट्री कहाँ पे बनती है, जैसे मैंने आपको बताया एग्जैक्टली इस पॉइंट पे कहाँ पे आ रहा है, this point is coming at around zero के बाद चार जीरो टू फाइव के आसपास, राइट। तो यहाँ पे अगर आप Shiba Inu के अंदर एक एंट्री बनाना चाहते हो आप यहाँ पे डेफिनेटली बना सकते हो। अब तीसरे कॉइन के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं जो है MMIT मैंगो मैन, जिसके बारे में आप में से काफी सारे लोगों को पता होगा। अब यहाँ पे मैंगो मैन का हम कॉइन मार्केट कैप पे सबसे पहले जाके चार्ट देख लेते हैं। करंट इसका प्राइस चल रहा है जीरो के बाद सात zero six two nine four dollars, right. अब यहाँ पे समझने वाली बात क्या है, अगर हम रिसेंट में भी देखते हैं तो इसका प्राइस यहाँ पे सिक्स थ्री सेवन टू के आसपास गया था। अब इसकी अगर हम लोग वेबसाइट देख लेते हैं तो हमें यहाँ पे काफी सारी और चीजें समझ में आ रही है कि ये it is the first fruit meme token. अब यहाँ पे एक और चीज भी समझने वाली है कि इनके काफी सारे यहाँ पे प्रोजेक्ट्स है। देखिए 85,000 से ज्यादा इनके होल्डर्स है, 20 से ज्यादा एक्सचेंज इस पे लिस्ट हो चुका है। अगर हम देखना चाहते हैं यहाँ पे we can click on market, देखिए it is available on Bitget, MEXC, PancakeSwap, Biconomy, CoinBX, XT dot com और जल्द ही ये बाईबिट पे भी लिस्ट होने वाला है। ऐसी यहाँ पे बड़ी news आ रही है, राइट। तो डेफिनेटली जब बाईबिट पे यहाँ पे लिस्ट होगा तो उसके प्राइस में हमें यहाँ पे एक पंप देखने मिल सकता है। तो हम लोग MMIT के अंदर जो मैंगो मैन इंटेलिजेंट है उसके अंदर भी एक अपना अच्छा प्रॉफिट ले सकते हैं। साथ में इनकी सेवन प्लस लाइव इकोसिस्टम है, टेन प्लस प्रेजेंट Presence in the crypto events, right. इनकी इकोसिस्टम अगर आप पूरी जानना चाहते हो तो इनका मैंगो ब्लॉकचेन है, मैंगो स्वैप है, मैंगो वॉलेट है, राइट। इन लोगों ने काफी सारे we are available on this many exchanges, right, La token, Kyber swap, इन सारी एक्सचेंजेस पे ये लोग वन इंच। इनका रोड मैप देखना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इनका एयर ड्रॉप था, एयर ड्रॉप के बाद इस प्रोजेक्ट ने 88x, राइट, 88 टाइम्स का प्रॉफिट दिया था, जो एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ बन जाती है कि अगर बाईबिट पे भी लिस्ट होता है तो एक अच्छा प्रॉफिट देने के चांसेस रखता है। बाकी यहाँ पे फेज, इनके फेजेस आप देख सकते हो, काफ़ी सारी सेंट्रलाइज एक्सचेंज पे इनके लिस्टिंग के प्लान है, साथ में इनकी खुद की ब्लॉकचेन जिसके बारे में हमने डिस्कस किया, इनका खुद का स्वैप, ये सारी चीजें आने वाली है। इनके टोकनॉमिक्स के बारे में सारी डिटेल्स देख सकते हो, इनका टोकन एड्रेस आपको यहाँ पे मिल जाएगा, साथ में इनका यहाँ पे ट्विटर अकाउंट आप देख सकते हो, राइट। ट्विटर अकाउंट के अंदर आपको एम एम पैड के बारे में भी डिटेल्स मिल जाएगी। एम एम पैड क्या है, जैसे बाइनांस लॉन्च पैड के बारे में आपको पता होगा कि बाइनांस के अंदर जो भी नए प्रोजेक्ट्स आते हैं तो उससे क्या होता है, जब भी बाइनांस लॉन्च पूल या बाइनांस लॉन्च पैड पे प्रोजेक्ट आता है तब बीएनबी, क्योंकि लोगों को कंपलसरीली बीएनबी बाई करना पड़ता है, राइट। तो उसी हिसाब से यहाँ पे MMIT का खुद का पैड लॉन्च होगा जिसपे काफी सारे और प्रोजेक्ट उसके लॉन्च पैड पे आ सकते हैं, जिससे MMIT के प्राइस में हमें एक मूवमेंट देखने मिल सकता है, राइट। तो डेफिनेटली हम यहाँ पे MMIT पे भी नजर बना के रख सकते हैं। और यहाँ पे एक चीज इंक्लूड करना चाहता हूँ कि MMIT का करंटली एयर ड्रॉप भी चल रहा है, राइट। तो आप एयर ड्रॉप में पार्टिसिपेट कर सकते हो। एयर ड्रॉप में पार्टिसिपेट करने के लिए लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस लिंक से आप यहाँ पे एयर ड्रॉप ले सकते हो। बिकॉज जो प्रीवियस एयर ड्रॉप था, जैसे मैंने आपके साथ डिस्कस किया, उस एयर ड्रॉप के बाद इस टोकन ने 88x का प्रॉफिट दिया था, तो उसी हिसाब से यहाँ पे एयर ड्रॉप मिल जाता है अगर हमें, तो भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बन जाती है। और अगर आप MMIT में इन्वेस्ट करते हो और अगर आप चाहते हो कि यहाँ पे जल्द से जल्द बाईबिट पे लिस्ट हो जाए, तो यहाँ पे आपको एक लिंक दिख रही होगी, उस लिंक से आप बाईबिट पे रजिस्टर कर सकते हो और यहाँ पे इनको सपोर्ट कर सकते हो, राइट, जिससे यहाँ पे जल्द से जल्द MMIT प्रोजेक्ट बाईबिट पे लिस्ट हो जाए। बाकी एक्सचेंजेस पे तो अवेलेबल है। अब साथ में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं pepe, पीप के बारे में, राइट। पीप के बारे में अगर आप यहाँ पे देखते हो, पीप ने भी रिसेंट अच्छा मूव यहाँ पे दिखाया है। अगर लास्ट मंथ में आप देखने जाओ तो अभी भी पीप भी यहाँ पे अपने एक सपोर्ट पे है। अगर पीप का करंट प्राइस आप यहाँ पे देखना चाहो तो यहाँ पे 506524, मैं यहाँ पे पीप का चार्ट भी आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। पीप के लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट था उसी सपोर्ट पे पीप का प्राइस देखिए, प्रीवियस सपोर्ट के आसपास ही पीप का प्राइस चल रहा है, राइट, 688 के आसपास। तो यहाँ पे एक एंट्री बनती है, सेकेंड एंट्री हमारी यहाँ पे बन जाती है 4630 के बाद 504635 के आसपास, राइट। वापस जैसे ही, क्योंकि पीप ने अपना जो all time previous all time high last 2023 के टाइम पे इसने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था, तो उसको भी ब्रेक करके पीप का प्राइस ऊपर चला गया, राइट। तो करंटली उसके लिए रेजिस्टेंस सिर्फ एक ही पॉइंट बन जाता है, जो है जीरो के बाद चार zero one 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 six five. तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। बाकी मैंने यहाँ पे दो एंट्री पॉइंट्स, सबसे पहला एंट्री पॉइंट ये वाला बन जाता है which is the current price, और यहाँ पे दूसरा एंट्री पॉइंट बन जाता है फोर सिक्स थ्री फाइव वाला। साथ में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं floki के बारे में। floki का आप देख सकते हो current price is around dollar zero point zero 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 one eight, और floki का प्राइस भी इसके रिसेंट सपोर्ट के आसपास ही चल रहा है। floki के बारे में आप सबको पता होगा, काफी अच्छा यहाँ पे पंप देखने मिला। देखिए floki के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट कौन सा बन जाता है, प्रीवियसली भी इसी this point was acting as a support zero point zero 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 one eight zero eight six, this point is acting as a support. तो यहाँ पे एक एंट्री बनती है। उसके बाद यहाँ पे 0.618 वाला लेवल, 0.786 वाला लेवल, राइट। यहाँ तक प्राइस जब जाता है उस टाइम पे देखिए फर्स्ट टारगेट हमारे यहाँ पे प्रॉफिट मिलेगा 22% का, और सेकंड टारगेट में हम यहाँ पे 56% का बेनिफिट ले सकते हैं, राइट। बाकी दोस्तों आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो पसंद आया डेफिनेटली वीडियो को एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब के बाद जो आपको बेल आइकन भी मिल जाता है वो भी प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों इसी के साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Stay safe, stay healthy, thank you, जय हिंद।